भारत की पांच सबसे सुंदर महिला। नंबर एक, दिशा पटानी। दिशा पटानी भारत की सबसे खूबसूरत और प्यारी अभिनेत्री है, जो मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में काम करती हैं। इन्होंने 2015 में तेलुगु फिल्म लोफर से अभिनय की शुरुआत की और हिंदी में उनकी biopic M S Dhoni the untold story से शुरुआत की। M S Dhoni the untold story में अपनी भूमिका के लिए उन्होंने star debut of the year female के लिए आईफा अवार्ड जीता। यह अपनी खूबसूरती के लिए काफी मशहूर है। इनकी लंबाई एक पॉइंट छियासठ मीटर है, यानी पांच फुट छह इंच। मीडिया द्वारा पता चला है कि इनका अफेयर टाइगर श्रॉफ के साथ चल रहा है। नंबर दो, रश्मिका मंदाना। रश्मिका भारत की सबसे प्यारी और खूबसूरत अभिनेत्री हैं। इनका जन्म 5 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। वह एक भारतीय फिल्म अभिनेत्री हैं जो कन्नड़, तेलुगु, तमिल और हिंदी चित्रों में अभिनय करती हैं और उन्हें पैन इंडिया एक्ट्रेस नाम दिया गया है। लेकिन रश्मिका मुख्य रूप से साउथ इंडियन फिल्मों में नजर आती है। रश्मिका मंदाना को उनके फैंस नेशनल क्रश के नाम से भी जानते हैं। वह अपनी एक्टिंग और लुक्स के साथ रिलेशनशिप स्टेटस को लेकर भी सुर्खियों में रहती है। लंबे समय से ऐसी चर्चा है कि रश्मिका मंदाना सुपरस्टार विजय देवरकोंडा को डेट कर रही हैं। नंबर तीन, श्रद्धा कपूर। अगर भारत की सबसे खूबसूरत लड़की की बात की जाए तो श्रद्धा कपूर हमेशा आपकी लिस्ट में रहेंगी। श्रद्धा कपूर अभिनेता शक्ति कपूर की बेटी हैं। उन्होंने साल 2010 में आई फिल्म तीन पत्ती से अपने अभिनय करियर की शुरुआत की थी। इस खूबसूरत भारतीय एक्ट्रेस 2013 में रोमांटिक फिल्म आशिकी टू से प्रसिद्ध हुई। उसके बाद एक के बाद एक फिल्मों में अपना जादू बिखेर दिया। ये वर्तमान में 36 साल की है। श्रद्धा कपूर ने 2022 में एक साक्षात्कार में बताया था कि वह शिव कीर्ति शर्मा के साथ रिश्ते में हैं और दोनों जल्द ही शादी करने वाले हैं। नंबर चार, तृप्ति डिमरी। तृप्ति तब से लोकप्रिय हो गई है जब से दर्शकों ने उन्हें हाल ही में आई नई फिल्म एनिमल में देखा है। उनकी छोटी लेकिन प्रभावशाली भूमिका ने कई दिल जीते और अभिनेत्री रातों रात मशहूर हो गई। तृप्ति डिमरी एक बहुत खूबसूरत भारतीय अभिनेत्री हैं जो हिंदी फिल्मों में काम करती हैं। डिमरी नई दिल्ली के एक मध्यम वर्गीय हिंदू परिवार से हैं। यह एक मॉडल से अभिनेत्री बनी है जिन्होंने 2017 की कॉमेडी पोस्टर बॉयज से अपनी शुरुआत की। उसके बाद काफी अन्य फिल्म जैसे बुलबुल और काला फिल्मों में भी नजर आ चुकी हैं। रेडिफ डॉट कॉम ने उन्हें बॉलीवुड की सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्रियों की सूची में आठवां स्थान दिया है। नंबर पांच, मेधा शंकर। मेधा शंकर को टीवी पर देखने में काफी सुंदर दिखती है, लेकिन असल जिंदगी में तो उससे कई ज्यादा सुंदर हैं। यह अपनी नई फिल्म ट्वेल्थ फेल में बढ़िया एक्टिंग के लिए लोकप्रिय हुई। इनके जीवन के बारे में बताएं तो भारतीय अभिनेत्री जो मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में काम करती हैं, उन्होंने अपने अभिनय की शुरुआत 2019 ब्रिटिश मिनिस्ट्रीज बीच हाउस से की। इनकी उम्र केवल 26 साल है। मेधा शंकर की नेटवर्थ केवल 4 करोड़ है।